हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है magnet brains hindi medium में। मेरा नाम वेदांत सिंह है और मैं हूं आप सभी का English educator. So my dear students, आज हम क्या पढ़ेंगे देखते हैं। Class 11th English Bihar board, the marriage of true minds, poem number 2 summary. So without wasting any time आगे बढ़ते हैं। समरी का मतलब क्या होता है डियर स्टूडेंट? सारांश। तो जब हमने पोम कवर की तो पोम ने हमने हर एक चीज़ पर फोकस किया। अब हम एक जर्नल आइडिया ले लेंगे कि पोम में है क्या ना। एनालिसिस भी हमने कर लिया, एक्सप्लेनेशन भी कर लिया, अब एक summary. Let me not to the marriage of true minds is one of the famous sonnets of Shakespeare. यहाँ पर यह कहा गया है कि यह जो पोम है let me not the marriage of true minds, ये जो लाइन ली है ये पोम है, सोनेट है, वो क्या है? वो एक फेमस सोनेट है। किसके द्वारा लिखी गई? शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई, ठीक है। And is addressed to an unnamed young friend. अब यहां पर देखिए क्या कहा गया है कि यह जो सोनेट शेक्सपियर द्वारा लिखी गई है वो किसके लिए लिखी गई, एड्रेस किसको करती है? एक अननेम्ड यंग फ्रेंड ना, जिसको पोएट क्या कहते हैं, WH, mister WH कहते हैं, उनके लिए लिखी गई है। This sonnet is an perfect Shakespearean. अगर हम यहाँ पर ध्यान दें तो हमको पता चलेगा कि यह सोनेट जो है क्या है, एक परफेक्ट शेक्सपियरियन फॉर्म में लिखी हुई है, जहां पर 3 क्वाट्रेन्स हैं और एक राइमिंग कपलेट है। Its rhyme scheme is A B A B C D C D E F E F G G G, ठीक है। तो यहाँ पर 3 पॉइंट्स हैं जो हमको ध्यान में रखने हैं डियर स्टूडेंट्स। एक तो यह है कि ये सोनेट जो शेक्सपियर द्वारा लिखी गई है, दूसरा किसके लिए लिखी गई है, एक यंग फ्रेंड है जिसको WH बुलाया गया है, वो उसको कहते हैं कि भाई तू शादी कर ले, विवाह कर ले, अच्छे अच्छे लोग शादी करेंगे तो अच्छे बच्चे होंगे। एक उनकी एक सोनेट है जहाँ पे वो स्टार्टिंग जब करते हैं तो इस तरह से मेंशन है, तो WH के लिए लिखा है। ये पूरे शेक्सपियरियन फॉर्म में है, ठीक है। अब चलिए, in this sonnet Shakespeare delineates. अब डेलिनिएट्स का मतलब क्या होता है? डिस्क्राइब और पोर्ट्रे समथिंग इजीली, प्रिसाइजली, कम शब्दों में अच्छे तरीके से उन्होंने बताया है। The great qualities of true love, जो सच्चा प्यार है उसके बारे में बताया, उसकी क्वालिटी को बताया है। The poet has explained true love in a very free way. यहाँ पर क्या हुआ, जो पोएट हैं उन्होंने क्या करा है, एक्सप्लेन किया है सच्चे प्यार को बहुत अच्छे तरीके से।
डियर फ्रेंड्स, जब भी पोम लिखी जाती है ना, तो पोम लिखने के पीछे यही आशय होता है कि जो हमारे इमोशंस हैं वो बहुत अच्छे तरीके से पोर्ट्रे हो जाएं। अब पोएट हैं, खास के शेक्सपियर हैं, उन्होंने क्या करा, जो उनके विचार हैं उनको एकत्रित किया और एकत्रित करने के बाद उनको शब्दों में पिरो दिया। तो let me not the marriage of true minds. अब यहाँ पर देखिए एक चीज और बताता हूँ कि मैरिज है और ट्रू माइंड्स है, ये दोनों मेटाफर है। मैरिज का मतलब यहाँ पर शादी से नहीं, यूनियन से, एक से है, और ट्रू माइंड का मतलब दो लोगों से, ट्रू लवर्स से। तो ट्रू लवर्स की यूनियन की बात हो रही है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। Expressing his faith in the power of true love, the poet says that there can be no obstacles in the union of true lovers. अब यहां पर वो क्या कर रहे हैं, एक्सप्रेस कर रहे हैं क्या, his faith in the power of true love. जो उनका विश्वास है उसको सच्चे प्यार के रूप में जो निरूपण कर रहे हैं वो महत्वपूर्ण है, उसको हमको ध्यान में रखना है। The poet says that, poet क्या कहते हैं, that there can be no obstacle in the union of true lover. उनका मानना यह है कि कोई भी ऑब्स्टिकल नहीं होना चाहिए, कोई भी व्यवधान नहीं होना चाहिए जब कभी भी प्यार हो रहा हो तो। एक सच्चे प्यार में कोई व्यवधान आ नहीं सकता और कोई भी व्यवधान आएगा भी तो वो उससे अलग नहीं होगा। ट्रू लव is unchanging. सच्चा प्यार जो है वो क्या है, कभी बदलने वाला नहीं, अनचेंजिंग है। It never changes even there is a change, chance of change ना। अगर कोई मान लो कोई बात आती है, बदलाव की कोई समस्या आ रही है ना, कि कोई मान लो कोई दो लोग प्यार कर रहे हैं, उनके मम्मी पापा ने कहा तुम्हारी शादी नहीं हो सकती, हटा दिया उनको, लेकिन तब भी वो भाग की शादी कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम ये देखते हैं कि उनकी व्यवधान आ भी रहा है तब भी वो व्यवधान को हटा रहे हैं। तो यहाँ यही चीज कहा है कि चेंज अगर आ रहा है, बदलाव अगर आ रहा है, तो बदलाव आने के बाद भी क्या होगा, वो लोग में टस से मस नहीं होंगे, क्योंकि बदलाव आ ही नहीं सकता, कुछ चेंज ला ही नहीं सकता। बदलाव अगर आने की कोशिश करता भी है तो वो कुछ नहीं कर पाएगा। It does not submit to the power of its annihilator. जो नष्ट करने वाला है, एनहाइलेटर जो है, है ना, वो कभी भी उसके सामने मतलब टिक नहीं पाएगा। अब ये समय है, उसको नष्ट करने वाला कह सकते हैं। समय क्या करता है, चीजों को नष्ट करता है, पर प्यार जो है वो कभी खत्म नहीं होता।
आप कभी प्यार को खत्म होता नहीं देख सकते, यही बात जो है आपको समझनी है। इन अदर वर्ड्स, अगर हम दूसरे शब्दों में कहें, the poet declare, जो पोएट है वो डिक्लेयर करते हैं, it unparalleled quality of constancy and steadfastness ना, स्टीडफास्टनेस इसका मतलब होता है स्थिरता और दृढ़ता। तो जो पोएट हैं क्या कर रहे हैं अपने शब्दों में, declare it unparalleled quality of constancy and steadfastness, यानी दृढ़ता, स्थिरता की बात करते हैं। True love never yields before anybody, किसी के सामने भी जो सच्चा प्यार है वो कभी भी रुकता नहीं, टिकता नहीं। सच्चा प्यार जो है वो हमेशा रहेगा, किसी के सामने झुकता नहीं है। तो यही सच्चे प्यार की क्वालिटी है। सच्चा प्यार क्या है? सच्चा प्यार हमेशा परमानेंट रहता है। According to Shakespeare, time is universal destroyer. अब यहां पर देखिए डियर स्टूडेंट क्या कहा जा रहा है, समय को यूनिवर्सल डिस्ट्रॉयर माना है ना। क्या है, समय के अंदर सब कुछ है ना, लेकिन प्यार तो एक भावना है, परे है शरीर के, ये तो बस जनरेट होती है। अब वो कहां से नष्ट होगा? प्यार तो प्यार है, हमेशा रहेगा। तो यूनिवर्सल डिस्ट्रॉयर जो सार्वभौमिक विध्वंसक है ना, वो क्या करता है? डिस्ट्रॉय एवरीथिंग, वो हर एक चीज को डिस्ट्रॉय कर सकता है। बोलते हैं ना कि काल के अंदर सब कुछ आ जाता है, but it has no effect on true love, पर सच्चे प्यार पर कोई इफेक्ट नहीं होता। जैसे आपने कहानी सुनी होगी उपमन्यु की, एक छोटा सा बच्चा था, और एक और कहानी है जहां बताया गया है कि जो मार्कंडेय ऋषि की अगर कहानी आपने सुनी हो तो वहां पर बताया गया था कि उनको कहा गया था कि आप जल्दी खत्म हो जाएंगे, आपकी मृत्यु आ जाएगी 12 साल की उम्र में। तो मार्कंडेय ऋषि भगवान शिव से बहुत प्यार करते थे, तो जब मृत्यु उनके पास आई, मृत्यु आई तो मृत्यु उनको छू भी नहीं पाई प्यार के लिए, इतना प्यार था। तो भगवान शिव प्रकट होते हैं और कहते हैं कि देखो काल, मैं महाकाल हूं। तो महाकाल एक इस चीज को ज्वाइन करें कि प्यार जो है उसको कभी खत्म नहीं करा जा सकता, प्यार प्यार रहेगा, प्यार से सब कुछ है, सब कुछ है, वो आपको बहुत कुछ दे सकता है। A farmer reaps crops with his sickle. Farmer क्या करता है? अब देखिए यहां पर उन्होंने क्या करा है, कंप्राइज टाइम फॉर फार्मर ना, फार्मर हो सकता है या आप कह सकते हैं कि फार्मर जो होता है उसके पास क्या होता है, चीजों को काटता है, है ना। तो in the same way time destroys the physical beauty. अब यहाँ पे फार्मर से कैसे कंपेयर किया, फार्मर के हाथ में क्या होता है, एक सिकल होता है, सिकल से वो चीजों को काटता है। तो यहां पर उसी को बताया गया है कि इसी तरीके से क्या होता है, जो टाइम है डिस्ट्रॉय करता है फिजिकल ब्यूटी को, वो काटता है, हसल फसल करता है। तो यहाँ पर जो फार्मर है ना, अब देखिए इतना डिटेल में नहीं जाना, आपको बस इतना समझना है जो फिजिकल ब्यूटी होती है वो खत्म हो जाती है, काट दो खत्म हो जाएगी। It can finish the rosy lipsticks of a lady, जो खूबसूरती है औरतों की, किसी, अब यहाँ पे खूबसूरती की बात है, आपको इस तरह नहीं लेना, लेकिन ये थोड़ा बहुत कमेंट्री है शेक्सपियर के द्वारा कि क्या है खूबसूरती जो है खत्म हो सकती है, कहाँ तक आप खूबसूरती को देखोगे, समय उसको नष्ट कर देगा। लेकिन जो ट्रू लव है ना, जो सच्चा प्यार है, वो कभी भी रेंज में नहीं आता। किसके? टाइम्स की स्किल में ना, टाइम्स के जो स्किल है ना, जो टाइम है उसके अंतर्गत नहीं आता। अब सिकल जो होता है आपको पता है हसिया होता है, it does not change with the passage of time, समय के पैसेज के साथ कभी भी नहीं होता। And the depth of love like full worth and potentialities of the guiding star can never be completely known. जो गहराई है प्यार की है ना, और जो वर्थ है प्यार का, और जो पोटेंशियलिटी है ना, of the guiding star can never be completely known, उसको आप कभी भी समझ नहीं सकते, कभी भी उस तक पा नहीं सकते, पार नहीं पा सकते। तो ओवरऑल डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमको क्या समझ में आया, बस एक इमेजरी है, उसको आपको ध्यान में रखना है कि हाथ में एक हसिया पकड़ा है समय, और वो क्या कर रहा है, चीजों को लेते जा रहा है, जो पर इटर्नल लव जो है उसको नहीं ले पा रहा। The North Star and ideal love are both beyond human estimation. जहां तक आदमी सोच सकता है उसके ऊपर है, उसके परे है क्या नॉर्थ स्टार और love. They are too high to be measured, उसको आप मेजर नहीं कर सकते। True love of the spiritual love is not at all affected by death. Death के द्वारा भी वो अफेक्टेड नहीं होता, डिके नहीं हो सकता, डिस्ट्रक्शन नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। समय की जो पैसेज है उसमें, ऑन the other hand अगर हम दूसरे हाथों में बात करें, it remains constant, हमेशा एक जैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है। To the dreadful day of judgement, जब भयावह दिन आता है, ड्रेडफुल डे आता है जजमेंट का, तब तक वो एक जैसा ही रहता है, है ना। अब यहां पर जजमेंट का डे होता है डूम। डूम का मतलब क्या होता है? अंतिम दिन। जो क्रिश्चियन लोग होते हैं वो लोग क्या कहते हैं कि हमारे जब संसार खत्म होगा तो आखिरी दिन होगा जजमेंट का, उस दिन जो अच्छा होगा स्वर्ग में जाएगा, जो बुरा होगा नरक में जाएगा, है ना। तो ऐसे दिन तक प्यार प्यार होता है, प्यार कभी भी खत्म नहीं होता।
In the end the poet makes a claim. अब आखिर में क्या करता है पोएट जो है वो क्लेम करता है। He asserts that if anybody can prove him wrong, अगर कोई भी उनको गलत साबित कर देता है, he will admit that he is neither a poet, वो कहते हैं कि मैं पोएट नहीं कहलाऊंगा और ना ही मैं ऐसा कहूंगा कि एवर लव्ड his friend. उनका कहने का अर्थ है ना तो मैं पोएट कहलाऊंगा और ना ही किसी आदमी ने कभी कोई प्यार किया होगा। अगर आप ये सिद्ध करके बता दो कि जो कुछ भी मैंने कहा है वो गलत हो। To conclude, it can be said that the theme of this sonnet has been beautifully and effectively developed. बहुत खूबसूरती से इफेक्टिवली बनाया गया है। ट्रू लव is constant, सच्चा प्यार हमेशा रहता है, इमॉर्टल है, हमारी तरह मॉर्टल नहीं है। And source of guidance to lovers in life, और कहीं ना कहीं क्या स्रोत है, सोर्स है, किसका सोर्स है, गाइडेंस का सोर्स है। तो my dear students, यहां पर हमने क्या देखा, हमने ओवरऑल जो हमारी पोम है उसकी समरी को देखा। समरी में हमने सिर्फ एक बात बहुत अच्छे से समझी और वो ये है कि प्यार है ना, प्यार जो है वो हमेशा रहेगा, आप उसको कभी बदल नहीं सकते, उसको कभी समाप्त नहीं कर सकते। प्यार डायरेक्शन देता है। और पोएट तो ये भी कहते हैं कि अगर मैं ये सब कुछ गलत कह रहा हूं तो मेरे को मानो ही मत पोएट, मैं अपने को पोएट ही नहीं मानूंगा, मैं मानूंगा मैंने कभी कुछ लिखा ही नहीं। और ये भी कहते हैं कि मैंने कभी भी, और ऐसा नहीं कि दुनिया में मैंने या और किसी ने प्यार किया हो, ऐसा मैं मानूंगा ही नहीं। तो ओवरऑल जो पोम है बहुत प्यारे तरीके से लिखी गई है, ब्यूटीफुली लिखी गई है। कोई भी डाउट है या कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके कमेंट देकर बता सकते हैं। तो यहाँ पर पोम खत्म होती है। एक बहुत अत्यंत आवश्यक जानकारी आपको बताना चाहूंगा और वो ये है कि हमारे यहाँ पे सारे टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं। और एक बात और कि हमारे यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन दी जाती है। आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप लोगों का धन्यवाद।